नमस्कार, मेरा नाम हिमांशु धवन और आज इस वीडियो में थोड़ा सा मैं आपको समझाने जाऊंगा oligospermia के बारे में। oligospermia देखो नॉर्मल है, मैं अपनी सारी वीडियोस में समझाता रहता हूँ, बताता रहता हूँ oligospermia है क्या और किस कंडीशन को बोल देते हैं। बट आज मैं आपको थोड़ा सा अपने पेशेंट के बारे में बताऊँगा। मैं उनका नाम नहीं सामने डिस्क्लोज करूँगा, बट उनकी रिपोर्ट्स देखकर आपको खुद अंदाज़ा हो जाएगा कि कैसे हम एक मंथ में या दो मंथ में रिकवर ले सकते हैं oligospermia में। अगर आप अभी तक जिंक के कैप्सूल्स ले रहे हैं, अभी भी आप प्रोटीन के डेरिवेटिव्स एज इन कैप्सूल्स या सप्लीमेंटेशन ले रहे हैं और उसके बाद भी आपके स्पर्म काउंट नहीं बढ़ रहे हैं, तो इट मीन्स कहीं ना कहीं कोई और इशू हो सकता है। वो इशू मैं अपनी हर वीडियो में बताता रहता हूँ, बट इस वीडियो में भी आपको कह ही देता हूँ या बता ही देता हूँ कि वीडियो अगर आप देख रहे हैं उसमें आप ये चेक करने की कोशिश करते हैं कि ये वीडियो मेरे स्पर्म काउंट बढ़ा देगी या ये वीडियो मेरे स्पर्म काउंट को आराम से बढ़ा देगी या ये डॉक्टर हिमांशु या ए बी सी डॉक्टर कोई से भी आप वीडियो देख रहे हो वो आपके स्पर्म काउंट बढ़ा देगी, वो इजी टास्क है या वो देखते ही मैं उन वाले दो चार उपाय कर लूँ और बढ़ जाएंगे, ऐसा नहीं होता। अगर हम मेडिकली कंडीशन देखें तो हर एक पेशेंट अपने दूसरे पेशेंट से अलग मिलेगा। जैसे कि मैं आपसे बिल्कुल अलग हूँ, मेरे अंदर अगर कोई दिक्कत आ रही होगी तो वो शायद मेरी अपनी होगी, ठीक है। अगर हम क्लिनिकल ट्रायल्स करते हैं तो करते हैं, उसमें हम पाँच या दस पेशेंट्स को लेकर चलते हैं, बट उसमें भी ऐसा नहीं होता कि हर एक मेडिसिन आपको एग्जैक्ट वहीं पे लग जाएगी या एग्जैक्ट अगर मैं आपको दे रहा हूँ तो वो आप ही को ही लगेगी, सेकंड पर्सन को वही मेडिसिन दूंगा उसको भी वैसे ही लगेगी, ऐसा नहीं होता। क्योंकि हम जब एज ए पेशेंट के सामने जाते हैं तो पेशेंट की अलग-अलग प्रॉब्लम्स होती है। एज इन कंपेयर टू अगर मैं देखूं तो किसी को लीवर डिसऑर्डर भी हो सकता है, ठीक है, कि लीवर डिसऑर्डर माने कि लीवर की फंक्शनिंग कम होना जिसकी वजह से उसकी पूरी बॉडी पे ही लैक हो रहा हो। अगर मान के चलो अगर आपको लीवर डिसऑर्डर है तो आपकी एपेटाइट कम मिलती है, जैसे कहते थे हम जॉइंटिस पी लिया कि आपका खाना पीना थोड़ा कम हो गया या फैटी लीवर हो गया, बार बार बब्स आ रहे हैं, बार बार आपको एपिगैस्ट्रियम, एपिगैस्ट्रियम माने कि ये वाली जगह आपकी फूल रही है, ब्लॉटेड हो रही है, तो इस कंडीशन में भी एक हम अलग तरीके से मेडिसिन को चलाते हैं। और अगर हम दूसरी कंडीशंस देखें एज एन कोई फिजिकल वीकनेस या समझ लीजिए कि आप एकदम से वेट लॉस हो रहा है आपके साथ, तो मे बी शायद कुछ और अराइज हुआ हो तो उसकी वजह से आपको स्पर्म काउंट नहीं बन रहे हो। मैंने अपनी पिछली एक वीडियो में बता रखा है कि स्पर्म काउंट को बढ़ाने के लिए आपकी पूरी बॉडी अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग काम करती है और उस काम के बाद वो आपके स्पर्म काउंट को एनरिच करती है या एनहेंस करती है। तो एनरिच और एनहेंस करने के लिए उसको न्यूट्रिशन चाहिए होता है। अब न्यूट्रिशन जो मिलते हैं वो हमारे फूड इनटेक से मिलते हैं या खाना के ज़रिए से मिलते हैं। अगर खाना सही नहीं होगा या खाना आपके प्रॉपर आपकी बॉडी में एसिमुलेट नहीं हो रहा, या एज इन वो आपके स्टमक से बाहर निकल जाता है, एज इन स्टूल से बाहर निकल जाता है, या जितनी बारी भी आप खाना खाते हैं उसके बाद आपको फ्रेश होने जाना पड़ता है, तो वो इट मीन्स कि कुछ ना कुछ ऐसी ट्रबल आपके साथ लगी हुई है डाइजेशन इशू से रिलेटेड। और अगर हम मैं बोलूँ कि कोई और डिस्टर्बेंस, जैसे कि मान लीजिए हम देखते हैं पेशेंट्स को अलग अलग प्रॉब्लम्स भी राइज होती है, एज इन स्पर्मेटोजेनेसिस के प्रोसेस को हम एनहेंस करना चाहते हैं तो वो एनहेंस नहीं कर रहा है, या उनकी प्रोडक्शन इतनी ही है जितनी वो आपके सामने सीमन एनालिसिस में शो कर रहा है, बट वहाँ पर भी हम स्पर्म काउंट को एनहेंस कर सकते हैं, उसकी मोटिलिटी बढ़ा सकते हैं, उसकी morphology सुधार सकते हैं। और अगर मैं यहाँ इस कंडीशन में की बात करूँ, oligospermia की बात करूँ, तो यहाँ पर किसी भी आयुर्वेद डॉक्टर के पास 90% की सक्सेस रेट मिल जाएगी आपको oligospermia में। वो इसलिए मिल जाएगी क्योंकि इजी टास्क है आयुर्वेद के लिए, एज इन स्पर्म काउंट बढ़ाना इजी टास्क है एज कंपेयर टू अगर मैं दूसरे डॉक्टर्स की बात करूं या मैं आपको आईवीएफ क्लिनिक की बात करूं, या अगर मैं बात करूं तो सिर्फ नॉर्मल आईवीएफ नहीं तो अगर आप नॉर्मल अपना किसी भी ऐसे एलोपैथिक के पास गए हैं, उनके पास सप्लीमेंटेशन है, वो भी सप्लीमेंटेशन एनहेंस करने के लिए ही दी जाती है कि आपकी बॉडी एनरिच हो, न्यूट्रिशन से भर जाए और वो आपके स्पर्म प्रोडक्शन को बढ़ा सके। उसके पीछे कोई और रोल नहीं होता। बट हमारे उसमें क्या होता है, डाइजेशन रोल करता है, हमारे उसमें लीवर रोल करता है, हमारे ट्रीटमेंट में इसके साथ इंटेस्टाइन्स रोल करती हैं, हमारे ट्रीटमेंट में आपकी स्पर्मेटोजेनेसिस को एनहेंसमेंट के लिए रोल किया जाता है, हमारे यहाँ पर टेस्टिकल्स को बूस्ट किया जाता है, हमारे यहाँ पर टेस्टिकल्स को जान दी जाती है जिसकी वजह से वो स्पर्म काउंट बढ़ा सके। ये कंडीशन है। अब जो मैं आपको बता रहा था, एक पेशेंट थे जो हमारे आए थे oligospermia में, विद इन वन मंथ में उनको क्योर लिए पाए। उनकी रिपोर्ट ऐसी थी कि जब वो आए थे तो उनके पास पहले 16 मिलियन स्पर्म काउंट थे, 16 मिलियन थे। मैं नहीं कहता कि बेकार रिपोर्ट है, क्योंकि अगर डब्ल्यू एच ओ की कहते हैं वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, तो ये कहती है कि 15 मिलियन में नॉर्मल है रिपोर्ट, बट उनकी 16 मिलियन थी, एक मिलियन फालतू थी। बट वहाँ पर वो कंसीव नहीं कर पा रहे थे, उनके स्पर्म काउंट लो होने की वजह से उनको किसी ने आईवीएफ भी रिकमेंड कर दिया था, बट वो आज की डेट में आईवीएफ तो नहीं उनकी नीड पड़ी, बट उन्होंने अपने ही इसी ट्रीटमेंट से, आयुर्वेद ट्रीटमेंट से उन्होंने 32 मिलियन स्पर्म काउंट अचीव कर लिया और 160 मिलियन एज ए कंसंट्रेशन उनकी आ रही है, 160 मिलियन एज ए कंसंट्रेशन उनकी स्पर्म काउंट में नज़र आ रही है और वो अच्छी बात है। ये रिपोर्ट एग्जैक्ट बहुत अच्छी है, इसमें आराम से वो कंसीव भी कर पाएंगे और इसके आगे उनको ट्रबल्स एज सच नहीं आने वाली जो स्पर्म काउंट लो होने की troubles as in couples face करते हैं। बट यहाँ पर एक ऐसे पेशेंट की बात बता रहा हूँ जो एक नॉर्मल थे, मतलब उन्होंने आईवीएफ रिकमेंड किया, उन्होंने कहा एक ट्राई तो करना बनता है, क्योंकि अगर मैं बात करूँ एक, अगर मैं मेरे को कोई सर्जरी रिकमेंड कर देगा और मेरे को कहे कि आप होम्योपैथ से ठीक हो सकते हो या आयुर्वेद से ठीक हो सकते हो, तो शायद मैं एक ट्राई तो दूंगा। तो उन्होंने वो एक ट्राई शायद आयुर्वेद को दिया और जिसकी वजह से उनको वो चीज़ अचीव भी हो गई और आज की डेट में वो बिल्कुल कम्प्लीटली फिट एंड फाइन है, उनको अभी oligospermia की ट्रबल नहीं है। और ये ऐसा नहीं है कि आज आपने मेडिकेशन ली और कल तक आपके ख़त्म हो जाएंगे या कल तक आप दोबारा उसी जगह पे आ जाओगे। देखो सिंपल सी बात है, हमने रूट कॉज पे काम किया, हमने उनका सिस्टम देखा, सिस्टम में अगर कुछ खामी है, उनके पूरी बॉडी में कुछ खामी है, उसको ठीक करने की पहले कोशिश करी। स्पर्म काउंट तो अपने आप ही एनरिच हो जाते हैं, उसके लिए सिर्फ हमने एक ही या दो दवाई चलानी पड़ती है, बाकी जो आपका सिस्टम दुरुस्त कर देंगे जिसकी वजह से आपको आगे वाली आने वाली ट्रबल्स में बचाव भी हो जाएगा और उससे आप सेफ भी हो जाओगे। और अगर आपको ये थोड़ी समझ आई है oligospermia के बारे में, या थोड़ा सा आपको लगता है कि ये चीज़ जेन्युइनली आप फेस कर रहे हैं oligospermia को, बट आपको क्योर नहीं नज़र आ रहा, या आपको ऐसा लगता है कि इसका ट्रीटमेंट किसी आपके डॉक्टर ने ऐसा कह दिया है कि अब आपको आईवीएफ ही करवाना पड़ेगा, तो एक ट्राई तो शायद आपका भी बनता है, जिससे आप अपनी इस बीमारी से निकल के बाहर आ सके, स्वस्थ हो सके और आराम से आप अपने बच्चा ले पाएँ, एज इन कंसीव कर पाएँ और अपनी इस ट्रबल से बाहर निकल पाएँ। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो please like share bell icon दबा दीजिएगा। और हैप्पी दिवाली। इस दिवाली पे आप भी स्वस्थ रहें, मैं भी स्वस्थ रहता हूँ, ठीक है। और आपका oligospermia या कुछ भी ऐसे ट्रबल्स हैं उसको भुला दीजिए थोड़े टाइम के लिए।